दोस्तो हाज़ना एक होर वीडियो रिपोर्ट लाएके चैनल रितेश लखी अनप्लाग्ड उते थे मेरी आज दी ए वीडियो रिपोर्ट आदारित रहेगी पंजाब दे वीडियो पंचैती जमीना शामला दिया जमीना उतेओं असर रसूखदार लोकां दे जायज दे नजायज जेड़े कबजे जायज दो मैं क्यों जिगर किता है ए रिपोर्ट दे अंत तक तो नुकलियर होएगा लेगिन इस तरीके दे कबजे छुड़वाँ दी पंजाब सरकार दी जेड़ी मुहिम इना दिना विच अखवारा ते वी टीवी चैनला दिया सुर्खियां बढ़ी होई है उसनू अज मैं एक्जामिन करागा असल दे बिच पूरा दा पूरा मुद्दा की है तकी वाकिए पंजाब सरकार दी मुहिम है क्योंकि सियासी पार्टिय या सतादारी तिर या औस दे जेड़े पंचैती राजमंत्री हैगेने कुल्दी तालिवाल मीडिया कैमरेया दी हाजरी दे बिच टीवी क्रूज नू नाल लजाके लोग का निया जमीन ना या फिर कह लिए भी पिंडा निया जमीन ना उते कबजे हटवान दी इक जड़ी फोटो आप एक्सरसाइस कर रहे है इस दे पिच्छे एक बहुत लंबी चौड़ी लड़ाई है जिसना आज कोई जिकर भी करना नहीं चांदा मैंनू लगा मैं पिते तकरीबन तेन-चार हफ़ते हैं तो सोच रहा है जदो भी इस तरीके दी कोई खबर या मैं बयान कुलदीब तालिवाल है किसी भी मंतरी संत्रीदा सुनदा है मैंनू बड़ी हरानी हुन दिया कि ए लोग सच्चाई नू साड़े सामने बयान क्यों नहीं करना चांदे ठीक है चंगी गाल है कि आज पंजाब दी आम आदमी पार्टी पगवांतमान दी सरकार नू रबनिक अजेहा सुनेरा मौका दिता है जिस कारण की ओ इना नजैज कब जयानू पिंडा दिया इना जमीना तो इना नजैज कब जयानू हटवाओन दा जेड़ा कम है बीना किसी रुकावट दे हुन ओक कार पौन गे एक अजेहा वर्दान है जो की पगवांत मान दी सरकार नो मिला है लेकिन एस दे पिछे असल शक्ती की है आज दी रिपोर्ट चापा ओगाल करांगे थे एक असल शक्ती ना दा पंजाब दी किसी सियासी पार्टी दा जुड़ी होई है ना कि किसी पंजाब सरकार या पुराणिया सरकारा दे कामकाज दिना जुड़ीया होई है पूरा दा पूरी जड़ी ताकत है जो कि इस वक्त पंजाब सरकार नो इना पंचैती जमीना दे उते हूं कबजे नो चुडवान दे विच सहाई साबत होन वाली ताकत है ओ जित्थों मिल दी पई है ओ है सुप्रीम कोर्ट दी एक जजमेंट ते इस पूरी जजमेंट दे ले आया ते एस साल सत अप्रैल दो हजार बाइनुएक अजेहा लैंडमार्क फैसला आया जिस दा जिकर आज कोई भी पॉलिटीशन या पंजाब दे विच मैंनों हिरानी है कोई करके राजी नहीं है असी लोका नो यह ताक कह रहें कि यसी मीटिंग किती फैसले ले सरकार ने दे नजायज कबजे हटवाण दे जड़ा कम है वो शुरू हो गया पजाह हजार एकड़ असी नजायज कबजा हटवा लड़ना है मैं सरकार दी जानकारी दे पिच लिया देना चानना हा कि सिर्फ पजाह हजार एकड़ दी गलता जस्टिस कुल्दीव सिंग दी उस दे उत्यों नजायज कबजे असर रुजूगदार लोका दे पिंडा दिया ना जमीना तो हटा के पिंडा दे सपूर्द करन दा एक गोल्डन मौका है सुनेरी मौका है इस लैंडमार्क जजमेंट हर्याना सरकार दी इस लड़ाई ने एक मौका पंजाब सरकार नो भी दौए है तो आप इस पूरी पूरी गलबात इस जजमेंट दी चर्चा करांगे क्योंकि लोका नो सारी अपने दमाग दे खाने ना खोल के चीजा नो समझन दी कॉंसेप्ट समझन दी कानूना नो समझन दी जो कुछ हो रहे अपने आले द्वाले उसनों समझन दी लोड़ लेकिन इस तो पहला कि मैं इस साथ अपरेल दोहजार बाई दी सुप्रीम कोट दी जजमेंट दी गल करां मैं थोनू पिंडा दी कंसॉलिडेशन जदो हों दी यानिकी जड़ी मुर्बा बंदी होई उस तो बाद उनीसो काहर दे विच पँजाब विलेज कॉमन लेड़ अक्ट दोजिए है अक्टनी सौ अज़वाट दे जो के ग्याइडिंग प्रिंसीपल्स ने ते पिंडा अनिया जड़ीयां समीना है गयाने उना दी सांजे मंतवाली जड़ियां जमीना उना दी अख्तियारा हेट ने उना दी मैनेजमेंट या उना दी मलकियत हेट ने जिन्हों आपा मोटे तौरते शामलाट दी जमीना कह दीद है लेकिन एक टेकनिकल शब्द है शामलाट दे जिसनों क्या जानदा है दे दा मतलब जमीन, ते शामलाट मतलब common purpose, यानि कि सांजा मंतब सो सांजे मंतब दी जड़ी जमीन हुंदी है, ओ पिंड दी जमीन वननी जान दी है सब तो जड़ी टेकनिकल गाल समझन वाड़ी है, जिसो ते ती साल, तिन दहा के सुपरीम कोट विच कोड़ होया जो कि सानुत होनु साब नुँ समझन दी लोड़ है, ए सारे नजायज कब जड़ी लड़ाई या मोहिम नुँ थोड़ी होर बारीकी ना समझन दे पक्खों ओ टेकनिकल पॉइंट ए है कि शामलाट दे जड़ी होन दी है, ओस दे विच हिस्सेदारी पिंड़ दे उना लोकना दी होन दी है, जिना दी जमीन ना पिंड़ना दे विच रहियां होन है या पहला रहियां होन दिया रहे सो स्टेक होलडर दे रूप इच जिमेंकी कंपनी दे विच साड़ा कोई शेर होवे, मालो सो एकड़ पिंड़ दी शामलाट दे दी जमीन दा पाँ एस्टिमेट लाया है ते ओस दे विचों जे थोड़ी मेरी मलकियत पिंड़ दे जड़ी जमीन एक एकड़ है ता ओस शाम पिंड़ दी शामलाट या सांजे common purposes दे लई अपनी जमीन दा एक टुकड़ा पिंड़ दी शामलाट या पिंड़ दी पंचायत नों दित्ता होए हुने थे समझ दे हैं कि जड़ों निसो और ताली दे विच कंसॉलिडेशन होई सी पिंड जड़ों इंड़ोस्तान दे विच बढ़दे ने लैंड सीलिंग दे एक लंबी चौड़ी मूव्मेंट सर छोटू राम थे बहुत अजे है लोका ने तोरी जिस्तो बाद की देश दे विच लैंड सीलिंग अक्ट जड़ा सी ओ लगा पारत दे भी जड़ों एक कंसॉलिडेशन ओफ लैंड होल्डिंग होंदी है मुरूब्बे बंदी होंदी है उस वक्त एक सर्टेन लिमिट जो की सीलिंग आक्ट देता है तिक सीलिंग तै करती गई उस तो बाद जमीन दे मलकियत रखन दा अक्टियार किसी को भी नहीं सी तो किसी भी पर्टिकुलर इलाके दे विच यानि की ओ पिंड जो की वसों दे विच आये उना दी जड़ी होंद है ओ क्रेट होंदी है पिंडा दे अलाग अलाग इलाके दे भी जित्थे की लोग पेना टाणियां ते र सीजन या फिर काफी समय तो जिस जमीन उते खेती बाड़ी ना हो सकती होवे और बैरन लैंड होवे उस उते अक्सर पिंडा दी जड़ी अबादी है उसनों बसाता गया सड़कां वगएरा रैन दी जड़ी लोकालिटी सी उननों बनाया गया तो उनना इलाके दे बीच पि ओ ता उस दी अपनी रही लेकिन जिते उस दी जड़ी जड़ी जमीन दी हाद सी ओ सीलिंग एक्ट उ उत्ते टपी ओ लैंड सरप्लस हो गया थे ओस पिंड दी पंचायत नों देता गया सिद्धी जी गलवाद सी अजेहा सरप्लस लैंड जो की सीलिंग एक्ट तो वद किसी सब्सक्राइब ऐसे पंचाया दिया ने कि ओ शामलाट या पंचाया दिया इक होर केटेगरी जन नहीं जी जिनकी मथेरय जहे हट एक संप्रीच से आफुछ गवेलेबट नई सी लांड इसे लिलाएइशन तो बाद विच पंचाया निया लोक सान उनने अपनी जमीना दा जड़े जड़े रखबे होना को सान ओना दे बीचो कुछ-कुछ हिस्सा पिंड दे संजे मंतमा ते कार जान लई शामलाट दे दी जमीन दे रूपिच दिता है एक कानून भी सी ते एस तहत एक लैंडपूल क्रेट कर ला गया जिसनों ना दिता गया शामलाट दे हुन श जड़े जड़ी मलकीफ जिसनों आपँख सकते हैं उस दे बीच शेयर होल्डर्स दे ना सी उना लोगपने जिनने जमीन देई हुना दान ना इना दे मालकाना या रेवन्यू रिकॉर्ड दे बीच बोल दा जिस नो शामलाट दे जड़ी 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 ज आनून ले आनदा एक एक्ट ले आनदा जो कि एक्ट नंबर 9 सी ऑफ 1992 हर्याना सरकार अते ओथों ता पंचायत मैकमा उसने एस चीज नू समझ ले ऐसी कि बहुत अजे है पिंड़ा दी जमीना उते नजर रखन वाले लोग ने मालक जमीदार है गेने जो कि ये मन देने की शा के लोका की नजर बावाद के लोग ने मन दे बिच लाल चा गया खृएदार मिल गे जो की चानदय सी कि क्योंकि मल्कीत दा जड़ा हाक है किते Howard की इंदया हु आत्य बोलदा सी वह जमीन वांपस ले ना चान थी सी तै इनू अग्गे आं बेचना चानद दे इसी तो इस जड़े जमीदार सी, जड़े मालकाना हक राख दे सी गे, ओ लोग हाई कोर्ट दे भी चले जाने ने, हाई कोर्ट वनो इस केस नो एक्जामिन किता गया, चार-पांच साले लिटिगेशन चली, जिस्तो बाद हाई कोर्ट ने हर्याना सरकार दे इस कानून नू नल एंड पंजाब जड़ा विलेज कॉमन लैंड एक्ट उनिस ओफ काहट उस दी मदा दे विच इस एक्ट नंबर नौ नू शामल कार लाए गया सी, जिस तहत ओजड़े जमीदारा ने किसी समय अपनी जमीन ना दे कुछ-कुछ टुक्णयानों, हिस्यानों, पिंड़ दी पंचायत नू एक कॉमन पूल दे विच शामला दे विच दिता सी, उस नू कॉंट्रिब्यूट किता सी, ओ जड़ा लैंड है किसी भी सूरत दे विच वापस कदे नहीं हो पाएगा, एक हर्याना सरकार ते पंचायत दा फैसला सी, ते बिल्कुल वाजब फैसला सी, और ना मक्सद ए बाल काना हक नू क्लेम करके वापस दावा कार सकते नहीं, ओन न नंए विदान सहबाद एपिच कानून पास कारता, कानून नो जदू पंजाब ते हरैना हाई कॉट ने एक्जानिन गिता, उननने सम्विदान दे आर्टिकल कत्ый- इग violation इस कानोन नू मन्या, उन सम्विदान दा article 81A, उन दा मतलब सिद्धा-सिद्धा A है कि मैं किसी जमीन दा मालक है, मैं अपनी जमीन नू जिस नू चाहा, जदो चाहा, जिवे मैं ठीक समझ दा हा, उमें मैं वेज सक्दा हा, कुछ लिमिटेशन इस रूल होते पंचाहता दे संदर बिच होंदी है, लेकिन ओना लिमिटेशन तो ज़्यादा वाद्या होया, एक मालक नू जड़ा हक है, ओ देश दा सम्विदान दन दा है कि अपनी प्रॉपर्टी नू कल दो भी, किते भी, किसी नू भी, अपनी मर्जी दे मत बाबक बेज सकता है, सब्जेक टू दोस लिमिटेशन, उन ओस जड़ा एक्ट या जड़ा आर्टिकल लिकती, ए दी बॉलेशन मन के, हर्याणा सरकार दे पंचाहत दे ओस एक नंबर 992 नू, अल्ट्रा वाइरस आफ दे कॉंस्टिचूशन यानि कि सम्विदान दी उलंग सरकार ने पंचाबत हर्याणा हाई कौट दे इस पैसले नों चुनोफटी देती हुँदि सुक्रीम कोड नी इस केस दे अपनी सुनवाई लुगा अपना अपक देती सुनाए उनने इस कानुन देख्याख को सनाया है। गई या जेड़ा भी कानून जेड़े जमीदारानों प्रभावित करेगा हर्याना दाए ओ जमीदार वाके ही ओस जमीन दे उत्ते खेती बाड़ी कर दे सी या फिर ओ जमीन दे उत्ते लैंड सीलिंग दे डिदी हद सी लिमिट सी उस दे दारे दे विच उना दा अख्तियार या ख कसी इस चीज़ नो तुसी किते भी कि रिकार्ड किता है वकीला ने कहा कि इस चीज़ नो हाई कोट दी जाज मेंट से रिकार्ड नहीं किता गया सो सुप्रीम कोट ने वापस इस केसे ऱॉन रॉव dat तुस है डों पॉनिदार हागे ने ऊहां चेक करो रो किसीदी हाग और करन तो बाद फेर हाई कोड अपना फैसला सुनाए ते फिर साड़े कुल तुसी आयो ते फिर असी जे कुछ फैसला सुनाना होगा ता सुना मांगे सो 1998 में तो लिटिकेशन हर्याना सरकार दीज़ी वापस चली जान दी है जैसिंग वर्सिस हर्याना दा जड़ा केस सी ओं पंदरा साल होग पंजाब अते हर्याना हाई कोड विच उस दे उते केस चलदा रहा 2013 दे विच पंजाब दे हर्याना हाई कूट ने फैसला सुनाया फैसला एक वर फिर हर्याना सरकार दे खिलाफ सी हर्याना सरकार दे पंचैता दे खिलाफ फैसला आया जमीदारा दे यानि कि ओ लोग जो की हक जता रहे सी शामलाट दे दी जमीन जिस विची ओना ने अपने जमीन दे टुकड़े हिससे बतार एक कॉंट्रिबूशन ओस कंसॉलिडेशन दे मौके मुरब्बे बंदी दे मौके दिते सी ओनों वापस अपने नाओ ते ट्रांसपर करन्दा जिड़ा हाक सी ओस नूँ एसर्ट कर रहे सी ओना दे हाक विच पंजाब ते हराणा हाई कूट ने दुबारा फैसला सुनाता हुने एक क्रिटिकल फैसला सी हराणा सरकार ते पंचैतर दुबारा सुप्रीम कूट गई है क्योंकि सुप्रीम कूट ने 95 सार पहला ही ता क्या सी कि हराणा हाई कूट एक बार क्लियर करे त उस तो बाद फिरसी फैसला सुना मागी वी ते नौ साला दो हजार तेरा तो लाके दो हजार बाई तक के केस चल दा है साथ अपरेल दो हजार बाई आज तो ठीक एक महीना ते दो दिन पहला सुप्रीम कोट दे जस्टिस हमंत गुपता दा एक लैंड मार्क जजमेंट आन दा आएक्ट नंबर 9 1992 उसनों सही ठहराया उसनों जायस ठहराया उसनों जायस ठहराया उसने जड़े सेक्शन सी 2G4 ते 2G6 जिस तहत की हर्याना सरकार ते उत्थो दे पंचैती मैक में ने एचीज दी कलपना कर ली सी कि ए जड़ा लैंड है इसने उत्ते दावे होनगे शामला दे दी जमीन उत्ते दावे जड़े है उत्ते मालका मनों किते जानगे लेकिन केसे भी सूरत दी विच ए लैंड इना मालका नों वापस नहीं किता जा सकता एक नॉन ट्रांसफरेबल ते नॉन रिटरनेबल जड़ी कंसॉलिडेशन दे वक्त होई जे ही मूव सी जिसनों काहट दा पंजाब जड़ा विलेज कॉमन लैंड एक्ट एक दोवे कानूना दे विच कदे भी एक कलपना नहीं सी किती गई कि जड़ा जमीन या जड़ा रखबा जड़े तुसे अपने लैंड दे हिससे ने जे तुसी पंचैत दी जमीन नू संजे पूल दे विच दे दन इस नहीं लै सकते हो उसनों अग्गे गहां नहीं बेश सकते हो सो सुप्रीम कोर्ट दा एस सत अप्रेल दा दा दो हजार बारा दा एक वाटरशेड जज़मेंट है जिस तो बात स्तिती साफ हो गई हर्याना सरकार ने इस जज़मेंट तो कुछ ही दिना दे विच अपनी ओ लेकिन हर्याना सरकार ने की किता हर्याना सरकार ने जिम्मेवारियं लातियां ते हिदायता उना दे सरकार वनोजारी करते हैं कि छेसे हलके दा पटवारी है एक मुष्ट बैठ ते कंसॉलिडेशन उफ लैंड होई इस विच वट उस त वाबि शामलाड दे जमीन जब़द खसरे जड़े भी खेवर्ट नंबर जड़े बोल दे सी शामलाट दे दे ना दे उते ओ सारे दे सारी जमीना नू इंतकाल दे विच रेविन्यू रिकॉर्ड दे विच पिंड दी पंचायत दे ना चड़ाता जाए एक आरवाई जदों इलाका पटवारी करेगा इस तो कुछ अच्छी दिना दे बाद लगपाग सातिया दस दिना तक हलके दा जड़ा इलाके दा कानूंगों है उसनों एक फिल्ड विजिट कारके एस रेविन्यू रिकॉर्ड दे विच कित्ती की तर्मीम दी तस्दीक करनी होएगी यानि कि फिजिकली जाके मौका वेखना होएगा देखना होएगा कि जमीन दे उते इस वक्त कबजा किदा है की कुछ बंड रख्या है ते उसनों बापस जड़ा है जड़ा रेविन्यू रिकॉर्ड दे मताबक उस दे उते रिपोर्ट दे नी होएगी ते कुछ हफ्तेया दे विच जड़ा असिस्टेंट कलेक्टर जड़ाना हक है उसनों रिस्टोर करता जाएगा उस तो बात मुकदमे बाजियां होंगे लोग प्रोटेस्ट करनगे कंटेस्ट करनगे सो सेक्ष्ण 13 ए जड़ा हैगा उस एक्ट दे दहेत पंजाब विलेज कॉमन लैंड एक्ट है उस दे तहत मुकदमे बाजी दे विच केस जानगे जड़े मालक है गे उना वो लोग पंटेस्ट किता जाएगा उपनी जमीना नों शामलाट दे ना होन दे जड़े क्लेम है गे ने वो कर सकते ने उस दित्थी दे विच जड़ा जिलेदा कलेक्टर है छे महीने दे विच एस पूरे दे पूरे विवादा है कि शामलाट दे दे उत्ते जड़ी भी जमीन है ओ पिंड़ दी पंचायत दे सपूर्ध है उस दे विच किसी भी मालक दा किसी भी जमीदार दा बता और एक शेर होल्डर ना था बोल सकता है लेकिन उस दा कदे भी दावा ओ मुकमल नहीं है सुप्रीम कोट ने इस उत्ते लौ सेटल करता है कोई भी अजेही जमीन उस दा हिस्सा जो की भी ते दो चार पांच साथ दहाक्या दे विच जे ट्रांसफर होया है किसी भी प्राइवेट होर बंदे नूँ उस नूँ याता उदे ओरिजनल मालक ने उस शेर नूँ खुद कलेम करके सरपंचा देनाल वा इक महीने दे विच बिना कोई शोर सराबबा बिना कोई पॉलिटिक्स किते इस पूरे दे पूरे काम नों जमीनी पद्दर उते लागू कारता है एक केस हर्याने देनाल तालुक राकता सी लेकिन पंजाब दे नाल पंजाब दे उते सुप्रीन कोर दा एक फैसला कुछ देर बाद पंजाब दे जड़े अधिकारी करमचारी ने उन्हानों भी एक समझ विचा गई लेकिन पंजाब दे विच नमी सरकार बनी है तो पंजाब दे मंतरी साब ने मीडिया दे कैमरे लाके नाल तूरक ये उन्हान ने जाके फिल्ड दे विच जो कुछ भी कित ठीक है मनोर लाल खटर दी सरकार है इस तो पहला दास साल पुपेंदर सिंग खुड़े दी सरकार है उस तो पहला ओंपर का चोटाला रहे उस तो पाद पजन लाल समझ पॉसिबली ए 1992 दे जड़ों लेजिसलेशन आ दिये ते इस सारी अलाग अलाग पार्टियां सी पजन कांगरेस तो सी ओंपर का चोटाला लोकदाल तो सी पुपेंदर सिंग खुड़ा कांगरेस तो सी मनोहर लाल खटर बीजे भी तो ने लेकिन अक्रोस दो पार्टी लाइन उत्थो दी सरकारा थे उत्थो दे पंचैती मैं के मैंने अदालतां दे बिच जड़े मुकदमे बा हर्याना ने एक बहुत ही प्रफेशनल तरीके नाल हर्याने दे सरकार ने इस केस दी लड़ाई जड़ी सी लड़ी सी आप हुन पंजाब दी स्तिती दी काल करी आदा बड़ी चोटी अगल नाने एक उल्दीप जो तालिवाल कहन दे फिर रहने थे मैंनों हर्यानी दी काल है उस दा असल बैक गराउंड ए है सत अपरेल दो हजार बाई दे स्टेट अफ हर्याना वर्सिस जैसिंग दे मुकद में तो बाद जड़ा फैसला सुप्रीम कोट दा आनदा है ओ कानूनी शक्ती पर दान कर दा है पंजाब दे मैक में नों पंजाब दे पंचैती डिपार्ट पंजाब सरकार नों ताकि किते भी जाए किसी भी पिंड दे विच जायज थे न जायज हूं तो सी समझ गे ना मैं मैं रिपोर्ट दे शुरुआत दे विच जायज दी गाल कार रहा सी क्योंकि काफी हाथ तक पंजाब या हर्याने दे कॉंटेक्स दे विच इना नों यानि कि शामलाट दे दे विच जड़ा हिस्सा किसी भी लैंड होलडर दा हुंदा सी, किसी जमीदार दा हुंदा सी, जे उसने सरपांच दी मिली पुगर्दे नाल इस जमीन नो या इस लैंड नो किसी होर बंदे नो बेचता, खास करके चंडिगड या फिर बड़े जड़े शेर में पंजाब दे, ओना दे आले दो आले जमीना मेंगिया होई या ते ओथे यह जरा ट्रेंड जाधा बेखन मिच मिले या, जस्टिस कुल्दीप सिंग दी रिपोर्ट दोते मैं थोड़ा जिकर करांगा, क्योंकि मैं चामागा कि जड़े को दी समा मिलेगा, अपां ल देश है, जड़े हैगे ने, उना दे आसपास जड़े असर रसूखदार रखन वाले लोग ने, आईस अफसर, IPS जड़ी लॉब्य है, कई पंजाब दे साफ का, DGP तो लेके, पंजाब दे साफ का, गवर्नर दे रिष्टेदारां तक, कई पॉलिटिक्शन्स जड़े हैग कई ऐसे चो ने, कई नाले जड़े पहला चलया कर दे सां, सुवे जड़े बगया कर दे सां, ओ चेक डैंज लांदे कारण बांध होगे, जमीन बंजर सी या रितिली जमीन सी, ओथे पूरा पूरा काम खाड़ गया थे, ओथे भी लोका ने नजायस का पजे काले, जो कि रसूगदार लोका ने डिरेक्टली सिद्धे कानूनी तरीके नाल, मिली पुगत करके एना शामलाट दे दी जमीना दे उत्ते भी अपनी जड़ी मल्कियत है, ओशनू कायम का रख है, हुन ए चीज सारी दी सारी एस पर ओफिशल प्रोसेस होई है, पॉलिसी वैक्यूम रह बड़े शेरां दे आले दोआले, मेंगे जड़े इलाके हो रहे ने उना दे इलाके ने बिच पंचैर दी जमीना उते कब्जे कार लो, जस्तिस कुलदीप सिंग दी रिडी रिपोर्ट आउंदी है, उस तो बार त चीज सारूं दी कैट्टन अबरिंदर सिंग ते सम्मेते उना ने भी 2019 रिपोर्ट देती है, इना सारी रिपोर्टन दे बिच उना अफसरां दे, उना बनाये गए ट्रस्ट, एंजियोज जिना ने जमीना खरी दिया, किसी ने कोई गउशाला बना ली, किसी होर चैरी टेबल काम दे ना दे होते हैं, कब्जे कार ले जमीना दे होते ये लोगो कानूनी कागस दखान गए भी जी देखो साड़े ना दे जमीन बोल दिया, इस ते नो बकैदा खरीद दिया है, अजे है जमीदार तो अजे है मालक तो जमीन खरीदी गई है, जिस दा हक बंदा सी, लेकिन लोका नो या अजे तक सरकार कोल भी अजे ही कोई ताक किसी भी पिंडवासी तो किसी भी असर रसूगदार वाले या किसी भी शक्स ने खरीदी हो सकती है, ओ एक नजायज ट्रांजेक्शन सी, जो की नाता अर्ताली देते नाहीं, उन्नीसो कहट दे कानूना दे विच उस दी कलपना सी, सो शामला दे दी ओ जो की पंचैता दी ज किसी तो जमीन नहीं हत्या सकता, लेकिन आज जड़ा बिचली कुंडी सी, इस ता नजायज बर्ता दे खड़ा होंता हुंता, मैं हराना दे किन्ने पॉलिटिक्शन दे नात होनों सुनाये, किन्ने अलाग अलाग मुखमंतरी रहे ने, तेक पंजाब दे पॉलिटिक्शन न दुर बर्तों कारके जमीन नहीं कब जाया जा रहा सी थे, हाई कोट ने ADGP चंदर शेकर, जो कि law and order दे ADGP रहे, उना दे तहते एक टीम बनाती सी, इक special टीम सी, जिसनों काम देता गया, उस टीम ने काफी काम किता, बाद दे विच जस्टिस कुलदीव सिंग दी रिपोर् अब सराने, पॉलिटीशन ने, जिड़े कब जे 35 जमीना दे उते, शामलाट दे दिया जमीना दे उते, किते हो सकते, इस सारी गलना बातां सी, लेकिन पंजाब दी सरकार, अकाली दल ले, BJP दी सरकार, मन्ने आ जान दा कि ओस वक्त, उतनिया अदालतां तक, जस्टिस कुल लालखटर या उंपर का चटालर है, कि ए लोग लालची नहीं ने, ए लोग पॉलिटीशन नहीं ने, ए लोग का दी नियता या नजरान नहीं पिंड़ान या पंचैती जमीना ते होनियां चाहिदियां सी, या रहियां होन गयां, लेकिन फेर भी उना दी सरकार ने अपनी संदर भीच की लियाना सी, सो ए पज़ाडे पंचाब या पॉलिटीशन नहीं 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 पता है, क्योंकि जे नहीं पता है, जे ओ नजयाज कबजे छुडवारे ने, पिंड़ा नियां, पंचैतना नहीं जमीना उत्ते, जो की वाकी नजयाज ने, ता फिर बहुत बहुत हरानी दी गाल है, ते उस खलादे विच उननों एस चीदा इलम होना चाहिएदा कि महज 15,000 एकड रकबा नहीं है, लखां एकड़ा दे विच जमीन है, जो की शामला डे दी जमीन नों जिस तरीके ना ट्रांजेक्शन दे जरियां दरू दर किता गया, उस दे तहत वापस म मिलनी हुन बाण दी है, सुप्रीम कोर्टी जजमेंट ने दुददददददददददददददपानी करता है, एस सुप्ते हुन कोई भी किंतू परन तुनी ते एही कारण है कि पंजाब सरकार या पंजाब दे मैक में हुन हरकत विच आये ने, सो आज नजो सिंग सिद् देने एक बहुत बड़ी शक्ती परदान किती है, ओना नो इस साब करंदी लोड है, लेकिन साधे पॉलिटीशन नो पहला ता समझ लेना चाहे दे भी इशु की है, मैंनो नो नहीं लागता भी सुप्रीम कोर्ट दे इस जज़मेंट तो किड़ी बड़ी ताकत है, जिन्द आईयां गईयां बदल दिया रही हैं, लेकिन कोई भी इनकंसिस्टेंसी अपनी उस लड़ाई दे बिच नहीं रही थे, अखीर दे बिच पंचायत दिया जिमीना पंचायत तानो वापस करा के, एक सिंपल प्रोसीजर दे जरीए इस साब कुछ होएगा, कोई सियासी हो हला हर्याना दे बिच ओ होजा नहीं है, ठीक है, छोटी मोटी गाल बाता सारी पार्टी ने कारनी होंदी है, लेकिन पंचाब दे बिच हैरानी थे, मैंनो थोड़ ज़ाद दुख इस पास दे होंदा है, कि असी असलियत ते फैक्स नो अपने लोका नो दासी नहीं पान दे, व उननो छुड़वा के दखान फिर पता लगे, जिदे लिए कोई सुप्रीम कोड या हाई कोड़ दा फैसला ना हो, बद तेरे जहें नजायस कबजे ने, जो कि सुप्रीम कोड दी मैंडेट तुबार ने, क्योंकि नजायस ता नजायसी ने, एता सुप्रीम कोड दा फैसला उना जायस जड़े कानून दे तहट दारे दे विच रह के कितियां गया है, मुटेशन, जमाबंदियां या इंतकाल सी, उना नो गल्त ठहरा रहा है, अदरवाइस नजायस कब जेता बहुत आज भी ने, सो उना नो भी खाली कराओ, ते ए शामला दे दी जमीना दे, उत्ते जड़ी मल्कियत बदलियां गईया ने, जो की गयर कानूनी ने, गयर संबिदानक ने, उना नो भी हुन दुरुस्त कराया जाये, ते पंचायता दिया, जमीना पंचायता दे, कंट्रोल दे हेट, मैनेजमेंट दे हेट वापस आना, जिसने तहट कि मैं थोनो जानकारी, बो सब्सक्राइबर ने, जमीना पंचायता दे हाकां दे लड़ाईयां गईयां ने, जिना नो जिना दा क्रेडिटी ड्यू बानदा है, और देंदी लोड है, आपन लोका नो बिना पूरी जानकारी दिते, कई ज़िए बहुत बदी अकाम सरकार ने शुरू कारता है, सरकार न जिननने मैंनों शुरॉती स्टेज दे भी चार्ज तो तेन हफते पेला ही रिपोर्ट्स या सुप्रीम कूर्दी जाजमेंट पेजी सी, ओना दा भी तानवाद करना चाहांगा, क्योंको अनने बहुती सही रोश्णी दे बिच मेरी जानकारी साजी किती, ते ओना दी एक हो पर्सपेक्टिद भी सोचन दी लोड़ा है, एड़ा वड़ा जड़ा लैंड पूल वापस पंचैता दे कोल आणा है, इस दी बहुत बड़ी कपैस्टी है, जे आपां बाही योग जमीन दी ही कालकार लिए, तो उस दे ठेके सालाना पंदर थे मिलने ने, ओने जरीए ही ब अपने पंचैती मैक में किमें इस पूरी दी पूरी एकसरसाइज दा एक फाइदाव चुक सकते ने, क्योंकि आपां पचाहजार करोडर पे सलाना दा एक पैकेज के अंदर सरकार तो मांग रहे हैं, लेकिन एड़ी बड़ी सुप्रीम कोड दे ओर्डर ने सामनों एक कह सक के ता मैंनों लगता है पंचाब देविच एक बड़ा बड़ा बदला, क्वालिटेटिव जड़ा बदला है, पेंडू विकास दे पक्खों या पेंडू इलाक्या दी नुहार बदलन दे पक्खों विख्या जा सकता है, के इंदर सरकार दे दरवजे उते सानू जड़े ठ जा सकती है, पंचाग था किमें इना दा बैटर उप्योग करने तो इनकम जैनरेट करने, अपने लिए अपने सुधारली काम करने, जिर्नली क्यों अकसर सरकारा या सरकारी गरांटां दा मूव एक देने, तो इसलिए एक सुनियोचित पॉलिसी कट्टों का सरकार जरूर ब सरकार लेजिसलेशन मनावे, इस पूरी दी पूरी मुहेम नो एक चंगी दिशात एक डिरेक्शन पर दान करें, सरकारां दा एक काम होंदा है, फोटो आप जेडियां है, वो पॉलिटिक्स होंदी है, विरोधी पार्टियां तक जाता का पांसी तर तक ठीक सी, लेकिन सरकारां अपनी नीती या अफसरा ने अपनी नीतियां कड़के करना हुंदा है, वैहाल बहुत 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 अन्वाद इस रिपोर्ट नो वेक्ख लिए, फोर रिपोर्ट लाएके छेती हाजर होंगा, रितेश लखियां पलग नूँ, एमी ही अपना प्यार, ते एमी ही अपनी जरी पेटो ने जाहे, दिन देरो, thank you so much.